तो नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आज के इस फ्रेश कमाल एपिसोड में। दोस्तों आज की इस video में मैं आपको बताऊंगा कि अगर आप किसी का भी बैकग्राउंड म्यूजिक सॉन्ग कुछ भी यूज करते हैं अपने वीडियो के अंदर तो आपको किसी भी प्रकार का कोई कॉपीराइट स्ट्राइक या फिर दोस्तों copyright claim या फिर रीयूज कंटेंट बिल्कुल भी नहीं आएगा। चाहे आप किसी का भी सॉन्ग यूज करें, चाहे T-Series का हो और किसी का भी हो, दोस्तों कहीं से भी कुछ भी अपलोड कर देंगे तब भी दोस्तों आपको copyright claim या फिर कॉपीराइट स्ट्राइक का खतरा बिल्कुल भी नहीं रहेगा। ना ही दोस्तों आपकी मोनेटाइजेशन में कोई समस्या उत्पन्न होगी, ना ही आपको रीयूज कंटेंट आए। दोस्तों मैं आपको इस video में कुछ ट्रिक अपनाने के लिए बोलूँगा, बस आपको सिंपल वही करना है और आपका काम हो जाएगा। आपको किसी भी प्रकार का कोई आपके चैनल पर कोई भी स्ट्राइक या फिर कोई भी खतरा नहीं आएगा, ना ही copyright claim आएगा और ना ही आपको किसी प्रकार की कोई समस्या आएगी मोनेटाइजेशन के समय। सो दोस्तों इस video को पूरा कंप्लीट देखते रहिए, मैं आपको इस video में पूरा कंप्लीट प्रोसेस दिखाने वाला हूं। और दोस्तों अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर कर लें ताकि ऐसे ही नॉलेजेबल वीडियो आपको हमारे चैनल पर आगे ही मिलती रहे। तो चलिए दोस्तों आज की वीडियो को हम शुरू करते हैं। तो सबसे पहले करना है आपको अपने वाईटी स्टूडियो को ओपन। आप वाईटी स्टूडियो को तो जरूर जानते होंगे दोस्तों, अगर आप उस पर वीडियो अपलोड करते हैं, कोई भी यूट्यूब पर वीडियो डालते हैं तो सबसे पहले आपको उसको करना है प्राइवेट। प्राइवेट करके ही शेयर करना है, ना कि अनलिस्टेड करके। अगर आप ऐसा करते हैं तो आपके वीडियो पर कॉपीराइट स्ट्राइक आ सकती है। तो सबसे पहले दोस्तों आपको करना क्या है कि अपनी वीडियो को प्राइवेट करना है। प्राइवेट करने के बाद दोस्तों आपको करना है उसको अपलोड। अपलोड करने के बाद दोस्तों आपको मैं सीधा ले चलता हूं अपने वाईटी स्टूडियो में, वहां पर मैं आपको सारा प्रोसेस पूरा कंप्लीट प्रोसेस दिखाता हूं। तो वीडियो को पूरा कंप्लीट देखते रहिए। चलिए चलते हैं हमारे वाईटी स्टूडियो पर।
सो दोस्तों मैं आ चुका हूं अपने वाईटी स्टूडियो ऐप पर और यहां पर आने के बाद दोस्तों मैं आपको पूरा कंप्लीट प्रोसेस दिखाऊंगा। तो दोस्तों जैसे ही आपका वीडियो जो है अपलोड हो जाए, प्राइवेट करके आपको अपलोड करना था। अपलोड होने के बाद दोस्तों आपको उसी पर क्लिक करना है। उस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको इस पेंसिल वाले आइकन पर क्लिक करना है और यहाँ पर जैसे ही आप क्लिक करें, इसके बाद दोस्तों आपको अच्छे से उसका टाइटल, टाइटल के बाद दोस्तों आपको डिस्क्रिप्शन यहाँ पर लिख लेनी है। डिस्क्रिप्शन डिस्क्रिप्शन में दोस्तों आपको एक चीज़ का विशेष ध्यान रखना है, आप जितनी ही वीडियो अपलोड करो आपको Copyright Disclaimer ज़रूर ऐड करना है। दोस्तों अगर आपके पास Copyright Disclaimer नहीं है तो मैं यहाँ पर डिस्क्रिप्शन में दे दूँ दे दूँगा, आप वहाँ पर जाके उसको कॉपी कर के कॉपी करके अपने वीडियो में ऐड कर सकते हैं। इसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर क्लिक करना है, ये आप देख सकते हैं यहाँ पर एडवांस सेटिंग में आपको जाना है। इसमें जाने के बाद दोस्तों आपको यहाँ सबसे ऊपर वाला ऑप्शन दिखेगा कैटेगरी का। सिंपल आपको यहाँ पर क्लिक करना है कैटेगरी पर और जिस भी कैटेगरी से आप वीडियो को बनाते हैं आपको सिंपल उसी पर यहाँ पर क्लिक करना है। अगर आप एंटरटेनमेंट बनाते हैं तो उस पर क्लिक करें, गेमिंग है तो उस पर क्लिक करें और टेक्नोलॉजी से संबंधित है तो आप उस पर क्लिक करें। और यहाँ पर जब दोस्तों हो जाए तो आपको नीचे वाला ऑप्शन देखना है लाइसेंस एंड राइट्स ओनरशिप। दोस्तों आपको इस वाले ऑप्शन पर विशेष ध्यान रखना है क्योंकि दोस्तों यही वो ऑप्शन है जिससे दूसरे यूट्यूबरों को पता चलता है कि आपने उसकी वीडियो को यहाँ पर यूज किया है अपने वीडियो के अंदर, या फिर या फिर दोस्तों उनकी आपने म्यूजिक को ऐड किया है। इसी से उनको इसी से उनको पता चलता है कि आपने उनकी इसी से दोस्तों उनको पता चलता है कि आपने उनकी म्यूजिक को ऐड कर लिया है अपनी वीडियो में और वो आपकी वीडियो पर copyright claim दे देते हैं। तो दोस्तों आपको यहीं पर क्लिक करना है और अगर आपने यहाँ पर स्टैंडर्ड यूट्यूब लाइसेंस वाला ऑप्शन लगा रखा है तो दोस्तों आपने अगर कोई वीडियो म्यूजिक कुछ भी ऐड किया है अपने वीडियो में तो आपको यहाँ, यहाँ पर क्लिक करना है क्रिएटिव, क्रिएटिव। दोस्तों इससे क्या होगा कि आप किसी का भी म्यूजिक, किसी का भी म्यूजिक वीडियो कुछ भी ऐड करोगे तो आपको वो copyright claim नहीं दे पाएगा। दोस्तों इसके बाद आपको यहाँ पर क्लिक करना है इस वाले ऑप्शन पर। अगर आपका बंद होगा तो आप सिंपल इसको भी चालू करना है। चालू करने के बाद दोस्तों आप इसको पब्लिश कर दें। करने के बाद दोस्तों आपको क्या करना है, फिर से यहीं पर क्लिक करना है इस वाले पेंसिल वाले ऑप्शन पर और इस वीडियो को दोस्तों क्या करना है, आपको प्राइवेट से क्या कर देना है, यहाँ पर, यहाँ पर आपको पब्लिक कर देना है। और पब्लिश जैसे ही आप करेंगे तो आपका जो वीडियो है बढ़िया से चलने लगेगा और आपको किसी प्रकार का कोई भी कॉपीराइट स्ट्राइक या फिर दोस्तों copyright claim का खतरा नहीं रहेगा।
दोस्तों मैं आशा करता हूं कि आप स्टेप बाय स्टेप सब कुछ समझ गए होंगे। दोस्तों अगर आप किसी का भी बैकग्राउंड म्यूजिक सॉन्ग अगर अपने वीडियो में ऐड करते हैं तो बस आपको यही ट्रिक अपनानी है और ऐसी ट्रिक अपनाने के बाद दोस्तों आपके वीडियो पर, आपके चैनल पर किसी भी प्रकार की कोई कॉपीराइट स्ट्राइक या फिर दोस्तों किसी का भी copyright claim बिल्कुल भी नहीं आएगा। तो दोस्तों मैं आशा करता हूं कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। दोस्तों अगर ये वीडियो आपको पसंद है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।